गुद मालिंग स्टुडेंट्स, उमीद है आप लोग सब ठीक ठाक होंगे और अपने घरों के अंदर की होंगे, क्योंकि जैसे कि आज कल क्रोना वाइरस जो है काफी भड़ चुका है, इसलिए आप थोड़ा अपने सिहत का ध्यान रखें और घरों में ही रहें, और अपने पूछने के लिए जा सकते हो, बट आपको जो पढ़ाई है भी आउनलाइन ही करवाई जा रही है, वो आउनलाइन जो है वो कांटीनू है, तो प्लीज आप ध्यान रखें और घरों में ही रहें, और अगर को डॉट है तो आप अपने स्कूल में पूछने के लिए भी जा स हैं, फिर बच्चों की डिमांड आगे काफी मैं की जो लव एक्रॉस इस हाल टैजट है, इस लेसन का भी वीडियो बना दीजिए, क्योंकि पेपर्स भी पास आ रहे हैं, तो बच्चों को थोड़ी टेंशन भी हो रही है, तो चोलो मैंने सुचा आज ये वाला लेसन जो है आज इसका वीडियो बना ही देते हैं, जो वीडियो का शॉर्ट स्टोरी है, लव एक्रॉस इस हाल डैजट के बारे में है, जिसको की बाए कैकी एन दारुवालिया ने लिखा है, जो पोईट थे, जो काफी फेमस थे, राइटर हैं पहले, जो पोईट भी हैं, और इनका ज जब 1937 में उनका जवनमगत, अब इंडिया पाकिसदान ने नहीं था, तब एक ही कंट्री थी, तो जो एक इंडियान राइटर हैं, जो ने इंग्लिश में काफी कुछ लिखा है, तो इन्होंने पोईब्स भी लिखी हैं, काफी सारी, वो काफी पापलर पोईट हैं, तो ज जो पॉइमनी सारी शारड स्टोरी है, कश खेतर है, राजस्थान में वहां की है, तो जब ब्हुत बड़ा विशाल और सुन्सान मरुस्त हल हो एक रिकिस्थान है, जो भारत की सीमा का भाग है, जो पाकिस्थान के सीन्द परांथ के साथ लगती है, मदर मैंने आपको बद जो पाकिस्तान का सिंद परांता स्कों साथ भी लगता चे से पी सद्ध़ की अचरी स्बाइब किसом है तो फिर भी कुछ लोग धरना डाघ्ट करते हैं तैस पाकिस्तान, करते हैं लोग के शेत्रों में काम करना जाना भी पॉसिबल नहीं है तो लोग क्या करते हैं फिर यही रास्त अपनाते हैं स्मग्रिंग से ही पैसे कमाते हैं और अपनी रोज मरा की जो चीज़े हैं उनको पूरा करते हैं और जी जो लोग हैं प्राया कहां रहने वाले होते हैं इनी सीमा वर कुछ एक बार वो अपने पुत्तर जो जिसका नाम की नाजम हुसैन था उसको अपने साथ पाकिस्तान ले गे थे वे सीमा पार एक पाकिस्तानी गौव में जाते हैं वहां नाजम हुसैन का फातिमा नाम की लड़की से प्यार हो जाता है वो जब वो प्यार हो जाता है फातिम पूरी गूमती रहती है इस कहानी में नाजम हुसैन के उस सहास वीरता का बनन किया गया है जो अपनी प्रेमिका को प्राप्त करने के लिए दिखलाता है वो पूरा मींस अभी शोटा सा बच्चा था बीस साल का लड़का था वो जब उसको प्यार हो जाता है तो पूरा रिग कि इस्थान को पार करके वहां पे जाता है अब मैंने आपको थोड़ी सी इंट्रोड़क्शन दे की देदी इस चैप्टर में क्या है तो अब हम शिरू करते हैं इन दी बीगनिंग पैंदी रैन हैस बिन डिस्क्राइब तेर बास ड्रॉट फार टू यर्स जैसे कहानी स्ट कहाने स्ट ओती है अठी अगाले खूलागे है कि न रॉल्त में दो नौ घ्रूट सेयों पर तक दबढ़ धाई उक्सथा से म्सराइब कर्च भड़ा ता विंबाड़क्ति और करेहं है इंटी पर लाईजरें से पड़ साले पिन और जाने शानकर ड़ती क्रेज्व नहीं था कोई भी उमीद नहीं थी तो फिर एकदम से वहां पर गया जाती है लड़की जिसका नाम की फातिमा था जो उस वीलेज के लिए उस गाउं के लिए बड़ी फार्चुनेट बड़ी खुशकिस्मत लक्की साबित होती है फातिमा को थी जो नाजम हुसैन जिसके साथ करने के लिए उसको अपने गाउं में लेकर आया था पकिस्तान से जिस दिन वह उस गाउं में पाउं रखती है उसी दिन उस गाउं में भारिश होती है और जितना भी सूखा था दो तिन सालों से पड़ा हो वह सब खतम हो जाता है शी वास डी डाटर आफ स्पाई सेलर एं काले खान काला शाह उसके पापा जी का नाम किया था काला शाह दे चीफ गाउं में जाता है जहां पे कि उसके पापा स्मगलिंग के लिए जाता है तो वो उसका प्यार वहां पे किसके साथ हो जाता है फातिमा नाम की लड़की से हो जाता है जो कि बड़ी सुन्दर दी जो स्टोरी है याँ लव अक्रास इस्वाब डैजरड डिक्ट्स ए लव अफेयर अफिर्ड़ हों पियार किस तरह से दो सच्चे लोग प्यार करते हैं और उनका प्यार किस तरह से सिंसियर होता है और जिनका नाम क्यादा दोनों का नाजम एन फातिमा इस कहानी में सच्चे प्रेम की शक्ति का वर्नन किया गया है इसमें बताया गया है कि किस तरह सच्चे प्रेम कि जुआला व्यक्ति को सब परकार के खत्रों का सामना करने के जो के बना देती है कहानी का हीरो जो नाजम जहन था वो अपनी प्रेमिका जिसका नम की फातिमा था के लिए अपने जीवन को खत्रे में डाल देता है कि इन्त में अपने प्रेमिका को प्राप्त करने में सफल भी हो जाता है इस फैसिफिक स्टोरी आइंडिस्कुसिंग इस सट इन इंडियन टॉण अधि आउट्सकेट्स अधि इंडिया एंड परकिस्दान की कानी इंडियन टाउन था जो जो और याउट्सकेट्स मनें भाठी इनदिया के थोड़ी अगे factor Ар्णि यह वहां की इंडिया और पाकिस्दान की साल्टी डैजर्ट साथी रहन आफ कष्ष क्षेतर थोड़ा सा हिसा गुजराद में पड़ता है थोड़ा सा राजस्तान में वीलिजर्ट विलिजर्ट साथी और राजस्तान में तो अगर बारिश नी हो दो तिन सालों से तो क्या बूरी हालत होगी वहां पे Many villagers earn their livelihood by smuggling goods across the border और वहां के रहने वाले लोग आप अपनी घुजर बजर किस तरह से करते थे वो आपन जहां कि कुछ चीज़ों को smuggle करते थे बॉरडर के पार, bribing, bribing होता है किसी को रिश्व Mick देना अब बाडर पार पार करना है तो बाडर फे, पुलिस, आरमी होती है, आब उनको क्या क्या करते थे, ठोड़ा सा रिषżyत दे के, बाडर प्रॉस करते थे, और फिर क्या करते थे, कुछ चीजें पाकिस्तान से भी वहां से स्मंगलिंग करके पाप aíस लाते थे, जिनको आके जहां पे बेशते थे नाजम एंड इस फादर टू स्मगल स्टफ इंटो दी पाकिस्तान और ब्रिंग बैक स्पाइसिस फ्रम पाकिस्तान बिलेज अब जो नाजम था जो की हीरो है और उसके पाप आफ ताफ वो भी सेम काम करते थे समगलन कर्ते थे गुट्स को चीजों को पाकिस्तान ले जाते थे पुछ चीजों को और फिर वहां से फिसे पाइसी मसाले बगरा भाप अब बहां से पाकिस्तान से लाते थे नाजम इस ब्रूछन हाल ऑ्ने घखा था य से बहाय अन्डकी हेस्ट उक जाम था किसी लड़की के बात भी करती चाती थी तो बलश कर जाता था, शर्मा जाता था और बड़ा सुन्दर था और कोई भी जो उसके दोस्त है कभी भी नहीं सोचते थे यह इतना बहादूर निकलेगा इवन कि जो उसके पापा अफदाब थे उनको भी डर लगा रहता है, फियर मैंने डर लगा रहता था कि जो भी उन्होंने कमाया है जा उनके पूर वो जो ना इसके उनके पूर वेज़े उन्होंने जो भी कमाई की है, जो भी प्रॉप्टी कटी की है वो जो लड़का सब खराब कर देगा वो इतना शर्मीला किसम का लड़का था कि उसके पापा को जह लगता था अगर यह कोई चीज बेचेगा तो उसके बदले यह किसी से पैसे भी नहीं लेगा पर यह जो सारी प्रेडिक्शन थी जो सारी उसके बारे में सोच थी वो सारी क्या हो जाती है पिल्कुल डिफरेंट हो जाती है जब वो अपने आपको सापित करता कि वो कितना ब्रेव है नाजम तर्ण तो वी क्रेशिस ब्रेव और डिटर्माइट हीरो फार रोमेंटिक मूवी अफ्टर इस फर्स मीट विद फातिमा वो इगनिटिद ए स्पार्क अफ लव इन हीम वो अपने आपको लिटर पार्ट आउस स्टोरी में जैसे के हमारी हिंदी फिल्मो के रोमैंटिक मूवी जो होती है उसमें क्या करता है जो अबुक्तब armour ये अपने आपको पूरा बहाधुर तो वो उसके प्यार के लिए आपको पूरा बहातुर साबित करता ए है on one visit to Pakistan the hero meets the spy seller daughter eyes meet love at first sight हुआ क्या था जब वो Pakistan एक पार जाता है अपने पापा के साथ तो उसकी जो मुलकात है किसे हो जाती है spy seller की बेटी थी उसके साथ हो जाती है आंके मिल दी है और उनको प्यार हो जाता है दोनों को the hero returns home with his father then informs his mother of his love that and that he will be going to bring home his bride अब जब वो पाकिस्तान से बापिस आता है तो अपने फादर के साथ तो अपने मा को बताता है कि उसको उस लड़की से प्यार हो गया है अब वो फिर से वहां बापिस जाएगा और उसको दूलन बना के बापिस लाएगा as do standard Indian movies mothers she wants her son to be happy जैसे कि हमारे हिंदी फिन्मों में होता है जो मा होती है वो अपने बच्चे को खुश देखना चाहती है but he is concerned of his safety and finally she curiously sends off her son with some food and jewels अब वो चिंता तो कर रही थी उसकी safety बापारे में बट अब अब उसको रोकती वो तब भी नहीं रुकता इसलिए उसने सोचा कि इसको जाने दो और उसने उसको कुछ food और कुछ jewels उसको साथ में दिये ही अंडेटू के dangerous journey cross the border उसने एक खतरनाक जात्रा शिरू कर दी उसने बाडर क्रॉस किया अब जब वो बाडर क्रॉस कर रहा था तो क्या हुआ जो वहां पर bsf जा जो भी आर्मी होगी उन्होंने भी उसको देख लिया और उसके पीशे वो लगे वहां से निकल भागा तो फिर वो क्या किया वो घूंते गूंते उस गाउं में पहुंच गे कि शायद जहां इस ग तो इसी में पहलों नहीं नहीं तो इस तहरा नहीं से तो हमारे में चुक्त वहां तो फातिमा प्तता पिकता है कि जहां पर अ चूप वहां वाला ए extremes कर दो रही तो वह अगले प्रहता उसके लिए गरम दूद करें गलास लेके रहाई। आपने पापा को दूद देने आई तुम उसने अपने पापा को सुनाए कि तुम्हारा एक महजमान आया है। वो कहता है वो कहा था उसने बोला कि वो सारी रातों जो जानरों वाला जुमड़ा है उसी में उसने बिताई है एक पल के लिए तो काले चाह के पैरों से नीचे से जमीन ही निकल गई वो सोचने लगा अभी तो पलीस वाले इसको ढूंट रहे थे पूरी रात और मैंने कहा जहां पे कोई भी नहीं बड़ ये तो मेरे ही घर में था चारों तरफ पलीस उसे सूंटी फी रहे थी जबकि सुएं उसको इस समंध में कुछ पदा ही नहीं था वैर नाजम से केवल एक पाल थोड़े समय के लिए मिला था जबकि वो अपने पीता के साथ कुछ समगलिंग के लिए वहां पे उनके घर पे आया था क्यों पीओते오ं पर्फिर वह उसे किया किया तो जो झाल दीया है जो कम जो ड्युक्त ले आया में जहां पर जय जो मसालिया उनको लेने आया हूं उसके बदले मैं आपको सूनना देता हूं यहिए आक्चुली मू सके पापा घृसी करना जाता था कि वो कहीं बीजी हो जए तो हम अपना गाम कर लें तो वो क्या करता है उसके पापा जोते हैं बजार चले आते हैं उसके वो सुनने का वो उसको देता है तो उसके लिए मसाले खरीदने के लिए बजार चले जाते हैं अब जात्रा के दुरान ना तो उसने जो भी उसको मुश्किलें पैदा ही जाग गोलियां थी रास्ते में, इस ने इन चीजों की कोई भी केर नहीं की, उसने बहुत सारी हाट्षिप्स अपने रास्ते में, जात्रा के दुरान सही, वो अपने प्यार के प्रती पूरा फेथफुल था वो चानता था कि सचा प्यार क्या होता है अब वो किसी भी चीज़ को वो हमेशा उसको जात करता रहता था फातिमा किसी चीज़ को हाथ भी लगाता था या मैजन भी करता था तो उसको हर चीज़ में फातिमा ही दिखाई देती थी नाजमा ब्रेफ सी बादर फोर्स इन स्टाइल उसने पूरी बहादुरी के साथ जो बादर फोर्स से उनका भी उसने सामना किया नाजम after falling in love with Fatima turned to be a dear devil as for his return to Kavda he shipped away along with his camel Allah Rakhah determining to bring back Fatima as his mother's daughter-in-law अब नाजम जब उसको प्यार होगा जब Fatima से तो वो एक जिसके दिल में डर नहीं होता इस तरहां से वो बन गया जब वो वहां से बापिस आया जहां पाकिस्तान का जो वीलेज था वहां से बापिस आया तो उसने सोचा कि वो फिर से बापिस जाएगा और उसको अपने मा की बहु बना के अपने घर ले आएगा उसको फातिमा को इसलिए वो अपना कैमल जो था उसका जो उन्ट था अल्ला रखा उसके साथ वहां से जाता है और उस पाकिस्तानी विलेज में पहुंच जाता है सारे जितने भी हाड़शिप से उनको पार कर गे He braved all the pearls and dangers during the desert और जो उस डैज़ट में उसको जितने भी जो भी हाड़शिप साए उन सब को पार करके उसने पूरी बहादरी का दिखाई और वहां पे पहुंच गया और फातिमा भी जो थी वो इसके साथ भी शादी करने के लिए उसको भी इसलिए प्यार हो जाता है अच्छली जो उसके पापा थे वह उसकी शादी एक गाउं के लड़के के साथ करना जाते हैं वह पिलकुत सुन्दर नहीं था और वह इतना ज्यादा था कि उसकी बात कोई भी समझ नहीं आती थी और फातिमा भी जब पहली बार इसको देखती है जो हीरो था इसका नाजम त तो दूसरा वह उस लड़के के साथ शादी भी नहीं करना जाते थी तो जब वह पाकिस्तान विलेज पहुंचता है तो वह अपने जो उसके पापा थे उसको वह उसके लिए लगा देता है कि मैं आपके जाम साले लेने के लिए आया हूं इतनी देर में वह उससे पूछता लिए और हमारे यहां पर खामोशी का मतलब आपको पता हां ही होता है अब आप बिल्कुल सीधी थी अगली जब शाम हो जाती है तो वह वहां से भाग निकलते हैं नाजम अपने उंट को लिए गाउं के बाहर और उसकी परतिक्षा पहले ही से कर रहा था और फातिमा को में अपना घर आप जोड़ रही हूं जहां एक देश को शोड़ने और दूसरे देश में प्रिवेश करने का समंद्र तो उसके दिमाग में तरिक भी नहीं आया पाकिस्तान अथवा हिंदूस्तान के बारे में सोचने का समय उसके पास था ही कहां उसको पता था कि अगर मैं पापा उड़के तो मुझे शोड़ेंगे नहीं जब भी कोई कोई अपने प्रेमी के साथ भाग रहता तो उसके दिमाग में जबात तो कभी आती नहीं फातिमा के लिए इसका इतना ही था कि उसको सिर्फ यह लग रहा था कि जहां पे सिंधी भाचा बोली जाती है तो वहां क कि अगर हम कहीं रास्ते में रुके तो हो सकता है कि हमारे पीशा वह कर रहे होंगे उसके पीता जी बगरा तो हमें पकड़ लेंगे और जब वह थोड़े आगे पहुंचे तो अब फातिमा भी पूरी तरह से थागी जूगी थी और वह उंट पहीं सो जाती है दूपैट ढ खुली तो उसने देखा कि अकाश में बादल शाय हुए थे वे बादल शीगरी उसे घने होते गे और भ्यानक लगने लगे मतलगी आपको जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बिदाया कि जैसे वह गाउं में अंटर करती है तो बारिश होती हो सारा सुका कटम हो जाता तो र रात चलते रहे बादल की रास्ता भी सामने से दिखनी रहा था तो वह चलते रहे जब एक हवादा के नहीं समी पोंचे तो पूरे काश में बिजली चमकने लगी और बादल गर्जने लगे His daring was crowned with success when he finally stepped on to the अब जो भी उसकी success होगी थी अब वो फातिमा अपने साथ अले गया था जब वो घाव में पोंचे लगा stepped into the into the खावदा soil with फातिमा bringing in tutorial rains which ended three years of death daring drought and thus bringing a relief and new lease of life to Khawadians who in return welcomed Fatima with open arms as a bring bringer of joy to them अब जैसे ही वो एंटर करते हैं गाव में तो बारी स्टार्ट होती है और जो भी drought होता है वो तीन सालों का जो भी सूखा पड़ा था उनके गाव में तो वो सब खतम हो जाता है और लोगों को इस चीज़ से अर्लीफ मिलता है रहत की सांस आती है इसलिए वो क्या करते हैं फातिमा थी जो उसका वैलकम करते हैं वहां पर तो रास्ते में जैसे वो आज चमकने लगी बादल करजने लगे तो जो उस रात अफ़ताब के जो पीता जी थे उसने भी क्या किया तर्वाजा बार बार जो खड़ता है रहा हुए उसने भी इतने बिज्ज्णी शमकते हुए किरो यह जैसे बताया कि वहां पर तो में तो जर्ग सबदें तो आफटाब को भी आपना रोप दिखाने के लिए बोलने लगे अरे तुम अपने बेटे को अपने साथ कुछ लोटे हो तो क्या कुछ लेकर भी आया तो नाजम उसन को जवाब देने लगा हां नाजम ने उतर दिया जब उसने फातिमा का हाथ अंदर प्रसुल्टाइब अ अंदर की तरफ खींच के हाथ कर दिया वर्षा जोरों से पढ़ने लगी और जह सब कुछ जो भी तीन वर्षों का जो भी सूखा था उनके वहां पढ़ा हुआ तो वह सब खतम हो गया जैसे उसके पीदा जी तो वह भी अंदर बता देता हां मैं अपने साथ जह आपकी लोग जो थे वहां काओं के वह भी उन्होंने भी इसलिए उसको अपना लिया कि यह हमारे काओं के लिए बड़ी लग्की है और जो भी सुखा सुखा था वो सब खतम हो गया तो इस तरह से वो सब लोग खुशी खुशी रहने लगे बच्च जह हमारा जे चप्टर था करूंगी मुझे पूरा है कि आप लोगों के वेपर साने वाले हैं तो आपको हैल्प हो जाएगी इसमें तो मैं एक आदे दिन में उसको भी कंप्लीट करके डाल दूंगी तो बाकि अगर आपके को 10th क्लास का कोई भी अगर आपके भाई-बैन भी पढ़ते होंगे 10th क्ला में भी कोई प्रावल्म आ रहे है लेसंस में तो प्लीज कमेंट कीजिए मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगी थैंक्यू एंड हैवे नाइस देग